आज की वीडियो में हम देखेंगे 8085 में ब्लॉक ट्रांसफर का प्रोग्राम। ब्लॉक ट्रांसफर जिसे हम डेटा कॉपी भी बोल सकते हैं, मतलब क्या है इसका पहले आप मीनिंग समझ लो। यहाँ पर हमारी ये मेमोरी है, यहाँ पर हमारा इन मेमोरी के इन लोकेशंस में हमारा कुछ डेटा है। इस डेटा को, इस पूरे डेटा को हमें कहाँ पे लेके जाना है, मेमोरी की किसी और लोकेशन पे लेके, मतलब हमें कट नहीं करना है, हमें क्या करना है, उसको कॉपी करना है। ओके, तो यही क्या है, ब्लॉक ट्रांसफर है। हम इसको ब्लॉक ट्रांसफर क्यों बोलते हैं, क्योंकि हमें सिर्फ एक बाइट को यहाँ से उठा के यहाँ पे कॉपी नहीं करना है। यहाँ पे ये कंसेक्यूटिव लोकेशंस पे जो भी डेटा है, इस पूरे के पूरे डेटा को हमें कहाँ पे लेके जाना है, यहाँ पर लेके जाना है। अब मान लिया कि हमें क्या करना है, 16, यहाँ पे 16 लोकेशंस है, इन 16 लोकेशंस के डेटा को हमें कहाँ पे ट्रांसफर करना है, यहाँ पे ट्रांसफर करना है। ओके, 16 लोकेशंस मतलब कितनी बाइट, 16 बाइट्स है। तो हमारी यहाँ पे मान लिया कि 16 बाइट्स है, उन्हें हमें कहाँ से, यहाँ से लेकर यहाँ पे क्या करना है, कॉपी करना है। ओके, तो अब मान लिया कि हमारी जो फर्स्ट बाइट है वो कहाँ पे 0050 पर है, तो इस बाइट को हमें कहाँ पे कॉपी करना है, 0100 पे कॉपी करना है। फिर इसकी जो सेकंड बाइट है वो कहाँ पर है, 0051 पर है, तो इस सेकंड बाइट को हमें यहाँ से उठाकर कहाँ पे कॉपी करना है, 0101 पे कॉपी करना है। इसी तरह से ये जो भी बाइट्स है, कुल मिला के हमारा एम क्या है कि एक ब्लॉक ऑफ डेटा यहाँ पर है, ब्लॉक ऑफ डेटा बोल रही हूँ, एक सिंगल बाइट को हमें यहाँ से उठा के यहाँ पे कॉपी नहीं करना है, फिर तो उसके लिए प्रोग्राम बनाने की हमें जरूरत ही नहीं। हमें क्या करना है, एक ब्लॉक ऑफ बाइट्स है उसको यहाँ से कहाँ पे कॉपी करना है, किसी और लोकेशन पे। यहाँ पे मैंने एग्जाम्पल के लिए क्या लिया है, 0050 लिया है सोर्स, मतलब जहां से हमारा जो सोर्स डेटा स्टार्ट हो रहा है, ठीक है। और 0100 क्या है, मेरा डेस्टिनेशन, मतलब जहां से उठाकर, मतलब मान लिया कि हमारा जो सोर्स है, हमारा जो डेटा रखा हुआ है वो कहां पर है, 0050 पर है। अब जितनी भी बाइट्स है हमारी उतनी ही यहाँ पे हमें लोकेशंस की जरूरत पड़ेगी। मान लिया हमारी 5 बाइट्स है, तो इसका मतलब 0050 से 0054 तक होगा डेटा। ओके, तो हम इंटरेस्टेड उसमें नहीं है, हम किसमें इंटरेस्टेड है, हमारा जो सोर्स है वो कहां पर, उसका स्टार्टिंग एड्रेस क्या है, ठीक है। और हमारी डेस्टिनेशन का स्टार्टिंग एड्रेस क्या है, 0100, क्या है, 0100। तो इसमें जो भी डेटा, जितना भी डेटा है उसको हमें उठा के, मतलब उठा के नहीं, उसको हमें क्या करना है, कॉपी करना है, यहाँ पे कॉपी करना है, सिर्फ कॉपी करना है, ना कि यहाँ से कट करके यहाँ पे ले जाना है, नहीं, ऐसा नहीं है। हमें क्या करना है, इस पूरे डेटा को, जितना भी डेटा है उसको कहाँ पे कॉपी करना है, यहाँ पे कॉपी करना है। तो अब आप ध्यान क्या रखो कि हमारा जो सोर्स है जहां से हमें डेटा लेना है वो कहां से स्टार्ट हो रहा है, 0050 मेमोरी की इस लोकेशन से स्टार्ट हो रहा है। अब जितनी भी बाइट्स हो, ओके, इसके बाद में हमारा जो डेस्टिनेशन है उसका जो है एड्रेस वो 0100 से स्टार्ट हो रहा है, मतलब हमारा डेटा, ये पूरा डेटा यहाँ पर आ जाएगा, इन कंसेक्यूटिव लोकेशंस में आ जाएगा। ओके, अब देखो मैं अज्यूम क्या कर रही हूँ, क्योंकि प्रोग्राम थोड़ा बड़ा हो जाएगा इसलिए मैं क्या अज्यूम कर रही हूँ कि मुझे इन 5 बाइट्स को यहाँ से लेके कहाँ पे कॉपी करना है, यहाँ पे कॉपी करना है। ओके, ये 0051, ये 52, ये 53 और ये 0054। इसी तरह से ये 0100, ये 0101, 0102, 0103 और 0104 तक ये वाला डेटा पूरा कॉपी हो जाएगा। ये मेरा एम है। तो उसके लिए हम प्रोग्राम किस तरह से बनाएंगे। ओके, तो सबसे पहले अब मुझे दो पॉइंटर्स की यहाँ पे जरूरत पड़ेगी। क्यों जरूरत पड़ेगी? क्योंकि देखो एक हमें पॉइंटर चाहिए जो इस लोकेशन को पॉइंट करे, एक मुझे पॉइंटर चाहिए जो इस लोकेशन को पॉइंट करे। ओके, तो पहले मैं आपको प्रोग्राम का एक ओवरव्यू दे देती हूँ, उसके बाद में फिर प्रोग्राम आपको पूरा एक्सप्लेन करूंगी। तो हम मान लेते हैं कि जो हमारा HL register pair है वो किसको पॉइंट करेगा, इस लोकेशन को क्या करेगा, पॉइंट करेगा। ओके, इसके बाद में हमारा जो DE register pair है, रजिस्टर पेयर क्यों ले रहे हैं, क्योंकि हम एड्रेस को पॉइंट करवाना चाहते हैं। एड्रेस 16 बिट्स का होता है तो उसके लिए एक रजिस्टर इनफ नहीं होगा, उसके लिए हमें रजिस्टर पेयर लेना पड़ेगा। फिर हमारा जो दूसरा रजिस्टर पेयर है DE, आप BC register pair भी ले सकते हो। तो दूसरा जो हमारा रजिस्टर पेयर है वो कौन सा है, DE register pair जो है वो किसको पॉइंट करेगा, 0100 को क्या करेगा, पॉइंट करेगा। तो ये पॉइंट कर रहा है सोर्स को, ये पॉइंट कर रहा है डेस्टिनेशन को। अब हमें करना क्या है, आप खुद भी माइंड लगा के सोच सकते हो हमें करना क्या है। हमें इस डेटा को, मतलब इस लोकेशन के डेटा को किसी एक प्लेस पे लेना है और वहां से किसी एक रजिस्टर में लेना है और उस रजिस्टर से हमें डेटा यहाँ पे क्या कर देना है, कॉपी कर देना है। ओके, तो अब आपको पता है क्योंकि हम डायरेक्टली यहाँ से यहाँ पे कॉपी नहीं कर सकते हैं, तो इसके लिए हमें एक बीच में एक रजिस्टर चाहिए। तो वो रजिस्टर कौन सा होगा, एक्यूमुलेटर। तो पहली हमारी स्टेप क्या होगी, पहले तो हम इन दो पॉइंटर्स में ये एड्रेस डाल देंगे, इन दोनों रजिस्टर पेयर्स में ये एड्रेस डाल देंगे, फर्स्ट चीज ये हो गई। उसके बाद हमें क्या करना है, इस पर रखा हुआ डेटा हम किसके अंदर लेके जाएंगे, एक्यूमुलेटर के अंदर लेके जाएंगे। तो हमारा फर्स्ट जो इंस्ट्रक्शन होगा वो क्या होगा, LXI। और फिर हम क्या करना चाहते हैं, देखो लोड एक्सटेंडेड रजिस्टर पेयर के लिए इंस्ट्रक्शन यूज होता है। कौन से रजिस्टर पेयर को हम लोड करना चाहते हैं, HL register pair को। कौन से एड्रेस से हम लोड करना चाहते हैं, 0050 से लोड करना चाहते हैं। तो यहाँ पे हम क्या लिखेंगे, 0050। मैं प्रोग्राम वापस से लिखूंगी। तो देखो इस इंस्ट्रक्शन के बाद क्या होगा, हमारे HL register pair में क्या आ जाएगा, 0050 आ जाएगा। इसी तरह से हमें DE register pair को लोड करना है तो हम क्या लिखेंगे, LXI, और अब यहाँ पे आ जाएगा D। और फिर हम क्या डेटा लोड करना चाहते हैं उसके अंदर, 0100 डेस्टिनेशन एड्रेस को हम लोड करना चाहते हैं, तो 0100 यहाँ पर लिख देंगे। ओके, तो यहां तक हमारे पॉइंटर्स सेट हो गए। अब हमें क्या करना है, एक एक बाइट करके यहां से लेनी है एक्यूमुलेटर में, और एक्यूमुलेटर के डेटा को यहाँ पे कॉपी कर देना है। तो पहले हमें क्या करना है, हमारा इंस्ट्रक्शन क्या हो जाएगा इसके लिए, मूव, और फिर हम क्या चाहते हैं, मेमोरी का डेटा किसमें आ जाए, एक्यूमुलेटर में। अब आपको मेमोरी का मतलब मैं बार बार समझा चुकी हूँ क्या होता है। मेमोरी की एम का मतलब क्या होता है, मेमोरी की वो लोकेशन जिसका एड्रेस कहाँ पर है, HL register pair में है। तो मेमोरी की उस लोकेशन का डेटा जिसका एड्रेस क्या है, 0050 है। तो मेमोरी की उस लोकेशन का डेटा जिसका एड्रेस कहाँ पे है, HL register pair में है। तो 0050, 0050 पे डेटा क्या है, 12। तो यहाँ पर क्या आ जाएगा, 12। आप मेमोरी का मतलब ही आप माइंड में बिठा लो, जहां M लिखा हुआ है उसका मतलब मेमोरी का वो डेटा, मेमोरी की वो लोकेशन का डेटा जिसका एड्रेस HL register pair में है। तो M को देखते से वो HL register pair से एड्रेस पूछेगा, वो एड्रेस बताएगा 0050। तो 0050 पे जो डेटा है उसको हम यहाँ पे रख देंगे। अब ये 12 कहाँ पे आ जाएगा, एक्यूमुलेटर में आ जाएगा। तो हमारे एक्यूमुलेटर में अभी क्या आ गया है, 12 आ चुका है। अब इस 12 को हमें यहाँ पर लेके जाना है। ओके, कहाँ पर, यहाँ पर लेके जाना है। तो उसके लिए एक इंस्ट्रक्शन होता है, कौन सा इंस्ट्रक्शन होता है, STAX। इसका मतलब क्या करना है, हमें स्टोर करना है। कौन से डेटा को स्टोर करना है, एक्यूमुलेटर में जो डेटा है उसको मेमोरी में स्टोर करना है। कहां पर, मेमोरी की कौन सी लोकेशन पे स्टोर करना है, तो जिसका एड्रेस कहां पर है, इस रजिस्टर, यहाँ पे हम रजिस्टर पेयर प्रोवाइड करेंगे। तो यहाँ पे मैंने क्या लिख दिया, डी लिख दिया। DE क्यों नहीं लिखा, क्योंकि अंडरस्टूड है कि डी के साथ ई की पेयरिंग होगी, तो डी लिखना इनफ होगा। तो इसका, इस इंस्ट्रक्शन का मीनिंग क्या है कि ए के डेटा को हमें मेमोरी में स्टोर करना है। कहां पे स्टोर करना है, मेमोरी में स्टोर करना है, लेकिन कौन सी लोकेशन पे, जिसका एड्रेस कहां पर है, DE register pair में है। यहां पर मैंने ओनली STA लिखा होता तो मैं क्या करती, यहाँ पे एड्रेस प्रोवाइड करती। यहाँ पे मैंने STAX लिखा है, इसका मतलब हाँ यहाँ पे हम एक एक्सटेंडेड रजिस्टर पेयर प्रोवाइड कर रहे हैं। ओके, तो अब DE register pair में क्या है, 0100 है। तो एक्यूमुलेटर का डेटा कहां पर चला जाएगा, 0100 लोकेशन में चला जाएगा। तो एक्यूमुलेटर का डेटा कहां पे आ गया, यहाँ पर। एक बाइट हमारी कॉपी सक्सेसफुली हो चुकी है। अब हमें दूसरी बाइट कॉपी करनी है, फिर थर्ड बाइट कॉपी करनी है, और इस तरह से जितनी भी बाइट्स यूजर ने बोली, चाहे 100 बाइट्स भी बोली है, तो वो हमें कॉपी करनी है। इसका मतलब हमें क्या हम बार बार ये इंस्ट्रक्शंस लिखेंगे, बिल्कुल नहीं। तो उसके लिए हमें क्या चलाना पड़ेगा, लूप चलाना पड़ेगा। अब लूप यहाँ पर कैसे चलाते हैं, ये बात मैंने आपको पहले भी एक वीडियो में बताई थी। तो लूप के लिए हम एक काम करते हैं, देखो हमें क्या काम करना है, देखो दूसरी चीज हमें क्या करनी है, हमें सेकेंड बाइट को कॉपी करना है। तो अब हम क्या चाहते हैं कि हमारा HL register pair इसको पॉइंट करे, DE register pair इस नेक्स्ट लोकेशन को पॉइंट करे। तो इस इंस्ट्रक्शन के जस्ट बाद हमारा क्या इंस्ट्रक्शन आ जाएगा, INXH और INXD। इसका मतलब क्या है कि हम HL register pair को के डेटा को क्या करना चाहते हैं, इंक्रीमेंट करना चाहते हैं।
INX का मीनिंग ही क्या होता है, इंक्रीमेंट एक्सटेंडेड रजिस्टर पेयर। तो इससे HL register pair का डेटा क्या हो जाएगा, इंक्रीमेंट हो जाएगा, और इससे DE register pair का डेटा क्या हो जाएगा, इंक्रीमेंट हो जाएगा। अब HL इससे पॉइंट कर रहा है, DE इसको पॉइंट कर रहा है। अब हमें क्या करना है, इनको कॉपी करना है, इस लोकेशन के डेटा को यहाँ ले जाना है। तो हम फिर से यही स्टेटमेंट्स तो नहीं लिखने वाले, कौन से वाले, यही वाले हम बार बार तो नहीं लिखेंगे, क्योंकि अगर इसी तरह से 100 बाइट्स को ट्रांसफर करना है तो हमें 100 बार लिखना पड़ेगा, नहीं। तो हम क्या काम ऐसा है जो हम रिपीट करना चाह रहे हैं, ये वाले 4 स्टेटमेंट्स को हम रिपीट करना चाह रहे हैं। तो हम एक काम करते हैं, यहाँ पर इसकी कर देते हैं लेबलिंग। आपको जो लेबल, इसका जो नाम देना है आप दे सकते हो। मान लिया मैंने इसका नाम दे दिया ट्रांसफर के लिए, ये TRAN for transfer, ठीक है, मैंने ये नाम दे दिया, ठीक है, क्योंकि यहां से लेकर मुझे स्टेटमेंट्स को बार बार क्या करना है, रिपीट करना है। ओके, तो अब हम एक देखो लूप के लिए जैसे हम एक वेरिएबल लेते हैं I is equals to 5, ठीक है, या j is equals to 10, जैसे भी हमें जितनी भी बार लूप चलाना होता है हम एक वेरिएबल लेते हैं। तो यहाँ पर वेरिएबल्स तो है नहीं, यहाँ पर हमारे पास क्या है, रजिस्टर्स हैं। A busy है, HL busy है, DE busy है, तो हम क्या करते हैं, B register का यूज करते हैं। हम ये काम कितनी बार करवाना चाहते हैं, तो हम ये काम करवाना चाहते हैं 5 टाइम्स। ओके, तो आप 10 टाइम्स, जितनी टाइम्स आप करवाना चाहो। तो यहाँ पर हम क्या करते हैं, एक B register के अंदर क्या कर देते हैं, यहाँ पर हम 0 5 को क्या कर देते हैं, मूव कर देते हैं। इसका मतलब क्या है, मूव इमीडिएट। हमें B में इस इमीडिएट डेटा को क्या करना है, मूव करना है। तो B की वैल्यू क्या हो जाएगी, 0 5 हो जाएगी। क्या हो जाएगी, B की वैल्यू 0 5 हो जाएगी। ओके, अब हमें देखो एक ट्रांसफर हो गया तो हमें B को क्या करना पड़ेगा, डिक्रीमेंट करना पड़ेगा। तो इस ट्रांसफर के बाद में अब मैं B की वैल्यू को क्या कर दूंगी, डिक्रीमेंट। डिक्रीमेंट के लिए कौन सा इंस्ट्रक्शन यूज होता है, DCR, क्योंकि हमें एक ही रजिस्टर के कंटेंट्स को डिक्रीमेंट करना है। तो DCR, और मुझे क्या करना है, B को डिक्रीमेंट करना है। ओके, और ये B कितनी बार डिक्रीमेंट होना चाहिए ये आप सोचो, ठीक है, 5 टाइम्स, ठीक है, 5 then 4 then 3 then 2 then 1, total 5 बार हो गया। जैसे ही D की वैल्यू 0 हो जाए, मतलब हमारे 5 ट्रांसफर्स हो चुके हैं, ठीक है। D की वैल्यू, सॉरी, इस B की वैल्यू 0 ये इंडिकेट करती है कि हमारे 5 ट्रांसफर सक्सेसफुली हो चुके हैं, ठीक है। तो हमें रुकना कहाँ पे है, जब इसकी वैल्यू क्या हो जाती है, 0 हो जाती है। ओके, जब तक इसकी वैल्यू 0 नहीं है तब तक हमें ये पूरा काम क्या करना है, करते जाना है। तो अब हमारा एक जंप इंस्ट्रक्शन यूज होगा। हम क्या लिखेंगे, जंप if not 0। इसके जस्ट बाद हम लिखेंगे जंप if not 0, ठीक है।
तो हमें कहाँ पे जंप करना है, हमें वापस यहाँ पे जंप करना है। तो हम क्या लिख देंगे, TRAN। देखो हमने b की वैल्यू को किया डिक्रीमेंट, अभी b की वैल्यू क्या हुई है, 4 हुई है। क्या हमारा जो रिजल्ट आया है वो 0 है क्या? नहीं है हमारा रिजल्ट 0। तो हम यहाँ पे आएंगे जंप if not 0, मतलब 0 नहीं है तो हमें वापस कहाँ पे जाना है, इस लेबल पे जाना है और वापस ये सारे काम हमें करने हैं, ठीक है। फिर से b की वैल्यू डिक्रीमेंट हुई, ठीक है, फिर से चेक किया जाएगा कि क्या इसकी वैल्यू 0 है क्या नहीं है, तो वापस हमें ये काम करना है। इवेंचुअली ऐसा होगा कि b की वैल्यू क्या हो जाएगी, 0, मतलब हमारे सारे ट्रांसफर्स हो चुके हैं जितने हम चाहते हैं। तो उस केस में देखो जंप if not 0, क्योंकि b की वैल्यू 0 हो चुकी है तो हमें क्या कर देना है, बाहर आ जाना है। अब हम इसी चीज को एक बार फेयर बना के और ये पांचों जो ट्रांसफर्स है वो हम करके देखते हैं। तो ये है हमारा पूरा प्रोग्राम। अब हम इसको स्टेप बाय स्टेप क्या करते हैं, एग्जीक्यूट करते हैं। मान लिया ये हमारा अभी ट्रांसफर नहीं हुआ है, ओके। सबसे पहले हम क्या करते हैं, LXIH0050, इस इंस्ट्रक्शन के बाद क्या होगा, HL register pair में क्या आ जाएगा, 0050 आ जाएगा। तो हमारे HL register pair में क्या आ जाएगा, 0050। मैं इसको थोड़ा सा नीचे लिख देती हूँ। HL register pair में क्या आ जाएगा, 0050 आ जाएगा। इसके बाद में क्या होगा, ये इंस्ट्रक्शन एग्जीक्यूट होगा और इसके बाद में हमारे DE register pair में क्या आ जाएगा, 0100। तो DE register pair में क्या आ गया, 0010 आ गया, ठीक है। तो हमारा सोर्स पॉइंटर, ये डेस्टिनेशन पॉइंटर, यहां से डेटा ले जाके हमें यहाँ पे, सॉरी 0100, तो 0100, तो ये सोर्स ये डेस्टिनेशन हो गई, ओके। अब हमें लूप, क्योंकि अगर हमें 5 बाइट्स करनी है तो हम B के अंदर 5 कर देंगे, अगर हमें 16 बाइट्स को करना है तो हम B के अंदर क्या कर देंगे, कॉपी कर देंगे, कौन सा डेटा ले आएंगे, 10 इन हेक्साडेसिमल। क्यों? क्योंकि आपको पता है कि 16 को हेक्साडेसिमल में क्या लिखा जाता है, 10 लिखा जाता है। तो अभी हमें कितनी बाइट्स को करना है, तो हमें 5 बाइट्स को क्या करना है, ट्रांसफर करना है। तो हम B register के अंदर हमने क्या मूव कर दिया है, 5 मूव कर दिया है। तो B register की वैल्यू क्या हो गई है, 05 हो गई है, ओके। अब हमारा लूप भी हो गया, सोर्स भी हो गया, डेस्टिनेशन भी हो गया। अब हमें ट्रांसफर स्टार्ट करना है, तो हम यहाँ पर इस वाले पे आएंगे स्टेटमेंट पे। यहाँ पे क्या है, M, memory के डेटा को हमें एक्यूमुलेटर में लेके जाना है। अब M का मतलब आप समझ जाओ क्या है, 0050 HL register पे, ये चीज मैं बार बार नहीं बताऊंगी। मेमोरी मतलब आप सीधे यहाँ पे पहुंच जाना। तो अब हमें क्या करना है, मेमोरी के डेटा को हमें कहाँ पे लेके जाना है, एक्यूमुलेटर में लेके जाना है। तो एक्यूमुलेटर में क्या आ जाएगा, मेमोरी का डेटा, that is 12 आ जाएगा। ये काम हो गया हमारा। इसके बाद हमें क्या करना है, हमें एक्यूमुलेटर के डेटा को मेमोरी में स्टोर करना है। कौन सी लोकेशन पे, जिसका एड्रेस DE register pair में है। तो हमें एक्यूमुलेटर के डेटा को कहाँ ले जाएंगे, 0100 लोकेशन पे ले जाएंगे। तो ये हो गई हमारी फर्स्ट बाइट कॉपी।
अब हमें सेकंड बाइट कॉपी करनी है, तो अब देखो HL और D दोनों रजिस्टर पेयर के कंटेंट्स को क्या कर दिया गया, इंक्रीमेंट कर दिया गया। तो अब ये इसे पॉइंट कर रहा है, ये इसे पॉइंट कर रहा है, ये काम हो गया। अब हमने क्या किया, डिक्रीमेंट किया बी रजिस्टर के कंटेंट्स को। तो अब बी रजिस्टर के कंटेंट्स क्या हो गए हैं, 0 4। यहाँ पर हम चेक कर रहे हैं क्या रिजल्ट 0 आया है क्या, देखो जंप if not 0, तो देखो रिजल्ट 0 नहीं है, ये कंडीशन क्या हो रही है, ट्रू हो रही है। ओके, तो हम कहाँ पे जंप कर जाएंगे, ट्रांसफर पे जंप कर जाएंगे, मतलब इस लेवल पे क्या कर जाएंगे, जंप कर जाएंगे। फिर से मेमोरी का data that is 0051 location का डेटा एक्यूमुलेटर में आ जाएगा। तो अब एक्यूमुलेटर के अंदर क्या हो जाएगा, तो एक्यूमुलेटर के अंदर क्या आ जाएगा, 15 आ जाएगा। तो एक्यूमुलेटर के अंदर क्या आ चुका है, 15 आ चुका है। अब हमें क्या करना है, इस एक्यूमुलेटर के डेटा को कहाँ पे स्टोर करना है, 0101 लोकेशन पे। तो 0101 लोकेशन पे क्या आ जाएगा, 15 आ जाएगा। फिर हमें क्या करना है, इंक्रीमेंट करना है HL और DE register pair को। तो ये हो जाएगा 2 और ये भी क्या हो जाएगा, 2 हो जाएगा, मतलब 0102 ये 0052 हो जाएगा। फिर हमें क्या करना है, वापस से हमें क्या करना है, डिक्रीमेंट करना है बी रजिस्टर को। तो अब बी रजिस्टर की वैल्यू क्या हो जाएगी, 03 हो जाएगी। क्या रिजल्ट 0 है क्या, नहीं है, नहीं है मतलब हमें ट्रांसफर होना है, हमें वापस कहाँ पे जंप करना है, इस पर जंप होना है। तो अब हम फिर से यहाँ जंप हुए, मेमोरी का डेटा 0052 लोकेशन का डेटा that is A1 कहाँ पे आ जाएगा, एक्यूमुलेटर में आ जाएगा। तो एक्यूमुलेटर में क्या आ गया, A1 आ गया। फिर क्या होगा, यही डेटा कहाँ पे स्टोर होगा, 0102 पर जाके क्या हो जाएगा, स्टोर हो जाएगा। फिर क्या होगा, HL और DE register pair के कंटेंट्स को इंक्रीमेंट किया जाएगा, तो ये कंटेंट्स हो जाएंगे। फिर क्या हमें करना है, डिक्रीमेंट करना है B को। तो B की वैल्यू क्या हो गई, 2 हो गई, B की वैल्यू हो गई 2। तो अब हमें क्या करना है, चेक करना है क्या रिजल्ट 0 है, नहीं है, तो हमें कहाँ करना है, जंप करना है, यहाँ पे जंप करना है। ओके, फिर क्या होगा, मेमोरी का data that is 0053 location का डेटा कहाँ पे कॉपी हो जाएगा, एक्यूमुलेटर में। तो ये क्या है हमारी 0053 लोकेशन 43 इन हेक्साडेसिमल कहाँ पे आ जाएगा, एक्यूमुलेटर में आ जाएगा। फिर क्या होगा, वापस से क्या होगा, स्टोर होगा एक्यूमुलेटर का डेटा 0103 लोकेशन पे। तो ये 43 कहाँ पे आ जाएगा, इस लोकेशन पे क्या हो जाएगा, कॉपी हो जाएगा। फिर से इन दोनों को इंक्रीमेंट किया जाएगा और इसको क्या किया जाएगा, डिक्रीमेंट किया जाएगा। तो ये क्या हो जाएगा, 0 1 हो जाएगा। ओके, फिर क्या होगा, क्या रिजल्ट 0 आया है, नहीं आया है, तो अभी रिजल्ट हमारा मतलब बी के जो कंटेंट्स है वो 0 नहीं है, तो 0 नहीं है तो हम फिर यहाँ पे ट्रांसफर, यहाँ पे जंप करेंगे। मेमोरी का data that is 54 location का डेटा कहाँ आ जाएगा, एक्यूमुलेटर में। तो एक्यूमुलेटर में अब क्या आ जाएगा, 27 इन हेक्साडेसिमल।
अब हम इसी एक्यूमुलेटर के डेटा को कहाँ पे लेके जाएंगे, 0104 लोकेशन पे लेके जाएंगे। तो 27 कहाँ पे आ जाएगा, यहाँ पे क्या हो जाएगा, कॉपी हो जाएगा। इसके बाद क्या होगा, हम डिक्रीमेंट करेंगे बी रजिस्टर को, तो अब क्या हो जाएगा 0 0। तो अभी हमारे प्रीवियस मतलब इस इंस्ट्रक्शन का रिजल्ट क्या है, 0 0। जंप if not 0, तो देखो अब रिजल्ट हमारा 0 है, तो ये jump if not 0 false return करेगा, मतलब अब हम यहाँ पर मूव जंप नहीं करेंगे, हम नेक्स्ट इंस्ट्रक्शन पे आएंगे और हॉल्ट, मतलब हमारा प्रोग्राम क्या हो गया, टर्मिनेट हो गया। तो इस तरह से हमने 5 बाइट्स को ट्रांसफर किया है। अगर आप इसी वैल्यू को चेंज करते हो तो जितनी बाइट्स आप चाहो आप क्या कर सकते हो, ट्रांसफर कर सकते हो।